नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटीव चैनल पर और आज आपके लिए न्यू रुकूर्टमेंट नोटिफिकेशन लेकर आए हूँ जो के बिल्कुल फ्रेश है अभी अभी पोस्ट आफिस की तरफ से दो रुकूर्टमेंट नोटिफि की गई है तो पूरी ब्रीफ में बात करेंगे वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर फस्टाइम विजट करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ के साथ बैल आइकन जरू दबाईएगा ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपके प कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा हर एक चीज़ के बारे में सो जल्दी से जाएगा हमारे चैनल पर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बैल आइकन जरू दबाईएगा चलिए मैं आपको ले जालता हूं रुकूरूट्में नोटिफिकेशन में सबसे पहले मैं इसके अंदर बताऊंगा आपने इसके लिए apply कैसे करना है तो complete प्रोसेस आपको बताऊंगा सबसे पहला step जो इनकी website पर आपने जाना है जो की appost.in आपको link description में बिल जाएगा तो आपका कुछ ऐसा interface आपके सामने आएगा जो आप सामने देख पा रहे हैं सबसे पहला step हो गए as per 10 certificate जो भी आपका नाम है वह आप इसके अंदर फिल कर लेंगे उसके बाद आपने फादर का नाम लिखना है आपने ठीक है जो भी आपके फादर का नहीं में वह आप लिख लेंगे अपना mobile number जो भी आपका communication mobile number है और अपना अधारकाड नमबर आपने फिल कर लेना ह जो भी आपका बनता है अपनी email id जो भी है आप वही लिख सकते हैं इसके अंदर date of birth जो भी आपकी बनती है अपना gender आपने जूप करना है देन आपनी community जो भी किस भी category से है वो आप से लेक्टर लेंगे और उसके बाद अगर आप वीके सेक्शन से वो भी आपने mention करना certificate है त select आपको PWD सब category select करने पड़ेगी और circle विच आप जिस circle से पास होएं टेंज वो आपको लिखना है year of passing लिखना है और क्या आप bicycle ride कर सकते है वो लिखना है whether आप employed है या नहीं yes or no उसके बाद अपने employee की NOC है या नहीं है और यह जो capture रहा है वो यहाँ पर लिखके आपने इ देख पा रहे हैं free payment का तो आपको इस पर click करना है तो आपको बास कुछ ऐसा जो है interface सामने आ जाएगा और यहाँ पर आपने अपना registration number जो पहले हमने generate किया था वो आपने यहाँ पर mention कर देना है दिन अपने आप बाकी details जो आप देख पा रहे हैं आपके बास सारी की सारी आ जाएंगी mobile number name community amount उसके बाद आपने payment detail जो है transaction की है make payment पे click करके आप online अपने debit card credit card net banking से payment कर पाएंगे जो की आपको details खुद ही fill करनी है next हम बात करते हैं इसके अंदर उन्हें mention किया है कि आप credit card use करेंगे तो 1% आपका transaction amount अलग से लगेगा so net banking का 10 rupees per transaction आपको लगना है debit card क कहीं पर भी कुछ mention नहीं है तो मैं आपको recommend करूँगा कि आप इसके लिए debit card ही करिएगा अब हम बात करते हैं third step की जो की आपका apply online का है अगर मैं इस पर click करता हूं कुछ ऐसा interface आपके सामने आएगा जो की online apply करने का है सबसे पहले registration detail जो registration number हमने first step में किया था वो आप यहा आपका नाम आपका address और बाकी detail फिल करनी है और देन आपको जो document आपके 10th के आपके OBC या जिस category से है वो certificate है आपका residential proof है वो आपने यहाँ पे upload करना है preference choose करनी है और last में इसको submit कर देना है जैसे ही आप submit करेंगे last में print application की option आपके पास तो आप इसमें application को print भी कर सकते हैं अब हम बात करते हैं इसके अंदर आपका next जो है रहता है आपका step वो है रहता है अब आपको form बताता हूँ यह जैसे ही आपका print हो गया यहां से आपका apply properly हो जाएगा और इसके बाद हम बात करते हैं जो आपका कैसे आपने इसके अंदर जो details है वो पढ़ लेते हैं तो next post assistant branch post master की है थर्ड जो है डाक सेवक की post जो है आउट की गई है तो इसके अंदर अगर हम बात करें आपकी salary की तो इसमें आपकी जो है BPM के लिए 12,000 से लेके 14,500 तक रहेगी ABPM और डाक सेवक की 10,000 से लेके 12,000 तक आपकी salary जो है वो रहने वाली है अब इसके अंदर बात क कर सकते हैं जो कि 27,000 तक बननी चाहिए जो कि SC और ST candidate को 5 साल का Ease relaxation दिया जाएगा और OBC के लिए 3 साल का Ease relaxation है economically weaker section के लिए कोई relaxation नहीं है और personal with disability 10 साल का है personal with disability के लिए PWD OBC के लिए 13 साल का है personal with disability SC के लिए 15 साल का है relaxation तो कोशे condition से वाप पढ़ लीजेगा अब बात करते हैं education and qualification की तो अगर आप 10th pass हैं और 12th pass हैं आप इसके लिए eligible हैं आप apply कर सकते हैं और compulsory local language की knowledge होना आपको बहुत ही जादा जरूरी है और अब हम बात करतें किस कि location के लिए ये recruitment notification आउट किया गया है तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे download notification में बिहार के लिए 1940 post हैं और महारास्टे के लिए 2428 post हैं अगर आपको local language की knowledge है तो आप इन post के लिए eligible हैं और apply कर सकते हैं जल्दी से जाएं लिंक आपको description में मिल जाएगा डिरेक्ट आप जाके apply कर पाएंगे कोई भी आपको किसी भी तरह की कोई query हो या आपको apply करने में कोई दिक्कत आ रही है यहाँ पे उनकी email id और number दिये गए हैं वहाँ पे आप query अपनी कर सकते हैं लिंक आपके सामने है apply कर लिजे जल्दी से जाके कोई दिक्कत आए comment जरूर से करिएगा मिलेंगे नए recruitment notification के सार नई वीडियो के अंदर तक के लिए धन्यवाद